आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Google AdSense से पैसे कैसे कमा सकते हैं लेकिन सबसे पहली बात, जब हमारे पास Google AdSense है, तो हम Google AdSense क्यों ले? देखिए, Google AdSense एक बहुत अच्छा Ad Network है, आप Google AdSense से भी बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं लेकिन अगर आपके पास SEO का बहुत अच्छा नौलेज है, तो अगर आप अपने ब्लॉग में और्गिनिक तरीके से काम करते हैं, तो आपके लिए Google AdSense best network है लेकिन अगर आप अपने ब्लॉग का social promotion करते हैं, मतलब कि आपके पास आपकी खुद की audience है, आप अपनी audience के साथ अपने ब्लॉग को share करते हैं, तो आपके लिए Google AdSense जादा best रहेगा क्योंकि अगर आपके ब्लॉग में जादा social traffic रहेगा, जादा direct traffic रहेगा, इसके कारेट से आपको AdSense में ad limit का issue आजाएगा, कई बार तो आपका AdSense account close भी हो सकता है बस इसी issue की वज़ा से बहुत सारे blogger Google AdSense का use करते हैं, गूगल AdSense भी बहुत trusted platform है, ये Google के ही certified partners होते हैं Google AdSense approval लेने के लिए आपको Google Ad Manager का account बनाना होगा, अगर अभी तक आपने Google Ad Manager का account नहीं बनाया, तो ये वीडियो देखकर आप बना सकते हैं इसमें मैंने आपको complete method बताई है कि कैसे आपको Google Ad Manager का account बनाना है, अगर आपके पास Google AdSense का account है, तो आप Google AdSense का approval भी ले सकते हैं, मतलब कि आपके पास एक blog होना चाहिए, उसमें Google AdSense का approval होना चाहिए, उसके बाद आपके पास एक Google Ad Manager का account होना चाहिए, उसके बाद आप ब्लॉग को Google Adx के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी ब्लॉग में बहुत सारा organic traffic है तो आपको free में Google Adx का approval मिल जाएगा आज market में बहुत सारी company है जो Google Adx का approval देती हैं अगर आप जानना चाहते हैं कि वो कौन-कौन सी company है और किस company का आपको Adx लेना चाहिए तो आप मुझे comment करें इसका मैं एक dedicated video बना दूँगी कि कौन-कौन सी company है कैसे approval लेना है और कौन-कौन सी trusted company है और किसका आप approval लेना चाहिए ये जानना चाहते हैं तो आप इस video की नीचे comment करें मैं इसके लिए आपको dedicated video बना दूँगी जब आपका blog Google Adx से approved हो जाता है तो continue आपको अपने blog पे काम करना है कोशिश करिए कि आप continue काम करें तो आपके पास organic traffic भी हो आप discover पे भी काम करें तो आपके पास free traffic भी होगा इसके बाद अगर आपके पास social traffic है आप अपने blog का social promotion करते हैं तो भी adx में कोई problem नहीं है लेकिन अगर आप relevancy के साथ काम करते हैं मतलब जिस niche पे आपने blog बनाया है उस niche के according अगर आप अपने blog को socially promote कर रहे हैं और गिने काम कर रहे हैं consistent work कर रहे हैं तो कोई problem नहीं होगा कि आपके पास social traffic है, direct traffic है आपके पास आपकी audience जहां पे भी है आप उससे Google adx से earn कर सकते हैं जितना भी पैसा आपकी Google adx account में बनेगा वह month end में Google adsense account में add हो जाएगा जैसे कि हमने आपको बताया कि Google adx हमने आपको बताया Google adx की जितनी भी company है वो Google के ही certified partner है इसलिए Google adx में जितना भी payment बनता है वो month end में Google adsense account में add हो जाता है और Google adsense की जो payment cycle है उसी payment cycle के हिसाब से आपके bank में वो payment receive हो जाता है आप सवाल यह है कि instant Google adx के approval मिलेगा कैसे इसके लिए आपको link description में दी है आप उस group को join कर लीजे ये बाकी की information आपको वहां मिल जाएगी ये वीडियो पसंद आई तो इसे like, comment and subscribe करिए आज की लिए इतना ही बाकी digital mega में मैं blogging से related बहुत सारी information लेके आती हूँ तो अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है तो आप subscribe कर लीजे क्योंकि blogging से related यहाँ बहुत information आपको मिलेगी आज की लिए इतना ही thank you